Hello and welcome to e-Duniya Knowledge channel. आज हम लोग solar storm के बारे में पढ़ेंगे और क्यों ये news में है वो भी जानेंगे। तो फर्स्ट, news में क्यों है solar storm? तो जो साइंटिस्ट लोग हैं उन्होंने प्रेडिक्ट किया है कि एक जो solar storm यानी कि जो एक सोलर तूफान है वो काफ़ी तेज़ी मतलब उस, तेज़ी गति से पृथ्वी की तरफ आ रहा है और उसकी जो स्पीड है वो 16 लाख किलोमीटर पर आवर के स्पीड से आ रहा है। यानी कि 16 लाख किलोमीटर पर आवर की जो स्पीड है वो काफ़ी ज़्यादा है और वो कब मतलब, पृथ्वी पर पहुंचेगा उसका प्रोबेबिलिटी एकदम फिक्स टाइमिंग तो नहीं बताया गया है, लेकिन जब भी वो पहुंचेगा तो it will have a impact on earth और different system of the earth. तो इसीलिए जानेंगे। और जो मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ जो है वो solar storm जो है वो यूजुअली आता रहता है अर्थ पे, ऐसा नहीं कि ये पहली बार ऐसा आ रहा है। लेकिन जो कंसर्न क्या है, कंसर्न ये है कि इसकी जो काफ़ी स्पीड है वो काफ़ी ज़्यादा है और इसका जो वॉल्यूम है वो भी ज़्यादा है, तो कहीं ना कहीं इसका जो असर है नॉर्मल जो होता है उससे कहीं ना कहीं ज़्यादा ही रहेगा। तो एक तो एक एग्ज़ाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज़रूरी है ये जानना कि solar storm क्या है और उसका डिफरेंट इम्पैक्ट क्या पड़ता है। लेकिन एज ए कॉमन पर्सन ये भी इम्पोर्टेंट है जानना कि ये हमारे डे टू डे लाइफ को कैसे इम्पैक्ट कर सकता है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट, solar storm क्या है? solar storm, पहले तो स्टॉर्म क्या होता है? स्टॉर्म तूफान होता है। तूफान जब हम नॉर्मली देखते हैं तो विंड की स्पीड काफ़ी तेज़ से आ रही होती है धरती पे, और जब सरफेस पे विंड की स्पीड तेज़ी से होती है तो वो तबाही मचाती है। उसी तरह सोलर सिस्टम में भी जो सन है, सन से कुछ ऐसी जो एनर्जी है वो इस तरह इंजेक्ट होता है, यानी कि निकल, निकलता है और वो धरती की तरफ या डिफरेंट प्लैनेट की तरफ अप्रोच करता है, उसी को स्टॉर्म कहते हैं या solar storm कहते हैं। Solar storm are a variety of eruption of mass and energy from the solar surface, यानी कि सोलर सरफेस से एनर्जी और मास का रिलीज होना ही solar storm कहलाता है। और ये जो solar storm होते हैं they are electrically charged particle, यानी कि ये जो इलेक्ट्रिकली चार्ज होते हैं, इलेक्ट्रिकली चार्ज पार्टिकल जो होते हैं सन से निकल के they usually approach towards earth which reaches earth, यानी कि धरती तक वो पहुंचते हैं। जो रीज़न है solar storm का वो मेनली तीन रीज़न माने जाते हैं, और भी रीज़न हो सकते हैं।
पहला solar flares. तो सोलर फ्लेवर फ्लेयर्स जो होता है वो सडनली सन के सरफेस में से अचानक से आ, कुछ मास यानी कि कुछ पार्टिकल्स जो हैं और निकलने की कोशिश करते हैं, उसको solar flares करते हैं। वो काफ़ी ब्राइट होता है, उसमें एनर्जी होता है और वो जब एक एक तरीके से वो निकलने की कोशिश करते हैं तो they move out of the solar या सन का जो सिस्टम है उससे बाहर निकलने की कोशिश करते हैं। यानी कि solar flare is a sudden splash, sudden slash of increased brightness on the sun usually observed near its surface, यानी कि सन के सरफेस से वो निकलने की कोशिश करते हैं। सेकेंड जो है वो सन स्पॉट है। सन स्पॉट क्या है? जैसे सन है उसके कुछ कभी-कभी हर ग्यारह साल पे एक फेज आता है जब सन के सरफेस पे कुछ कुछ ऐसे पार्ट जो हैं वो डार्क होने लगते हैं और वहाँ जो एनर्जी की जो मात्रा है वो कम होने लगती है और उसमें जो मैग्नेटिक प्रेशर है वो काफ़ी बढ़ता रहता है और इसकी वजह से एनर्जी का रिलीज होता है सन के सरफेस से बाहर की तरफ। तो वो वो एक solar storm का या solar flare का रूप ले लेता है। तो यानी कि सन स्पॉट क्या है? Sunspots are region on the sun photosphere. ध्यान रखना कि सन का डिफरेंट लेयर होता है और अभी देखेंगे क्या लेयर्स हैं। यानी कि जो sunspots होते हैं वो सन के फोटोस्फीयर में कुछ ऐसे रीजन होते हैं जो they appear darker than the surrounding, यानी कि अब उसके सराउंडिंग से डार्क होते हैं, यानी कि कम उसकी एनर्जी होती है। Visible solar disc due to reduced surface temperature, यानी कि वहाँ का सरफेस टेम्परेचर कम हो जाता है और associated with the concentration of magnetic field flux, यानी कि एंड इंटेंस मैग्नेटिक एक्टिविटी, यानी जो सन स्पॉट वाला जो रीजन है वहाँ मैग्नेटिक प्रेशर ज़्यादा होने की वजह से मैग्नेटिक एनर्जी जो है वहाँ इन्फ्लक्स होता है या कॉन्सेंट्रेट करता है, उसी को सन स्पॉट करते हैं और ये कहीं ना कहीं प्रोवोक करता है solar storm के लिए। थर्ड जो रीज़न है वो है कोर, Coronal mass injection, इसको सी एम ई भी बोलते हैं। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है। अब ये देखते हैं कि सो Coronal mass injection जो है वो कैसे solar storm ला सकता लाता है। तो कोरोनल यानी कि सन का एक लेयर है जिसका नाम है कोरोना, यानी कि ये जो मास इंजेक्शन यानी कि जो एनर्जी मास जो इंजेक्ट हो रहा है वो कहाँ से हो रहा है? सन के कोरोना वाले पार्ट से हो रहा है, उसी को Coronal mass injection कहते हैं। अब ये क्या है कि coronal mass injection is a significant release of plasma and accompanying magnetic field from the solar corona.
यानी कि सन के कोरोना वाले पार्ट से जो एनर्जी या प्लाज्मा जो है, प्लाज्मा जो है बहुत हॉट मोल्टन जो सब्सटेंस है वो इंजेक्ट होता है, उसी को Coronal mass injection कहते हैं और ये solar storms को बढ़ावा देता है। तो ध्यान रखना है कि ये तीन रीज़न है और ये तीनों अलग-अलग कॉन्सेप्ट हैं, आप एक बार पढ़ के उसको डिफरेंशिएट कर लेना। Next, they all involve sudden release of storm magnetic energy which accelerate the hot gases near the surface और in the corona of the sun. ये सारे तीनों जो फैक्टर हैं वो मास इंजेक्शन को फोर्स करते हैं, जिससे कि solar storm को बढ़ावा मिलता है। अब solar storm जो है they can reach to the earth. अब ये ध्यान रखना है कि ऐसा नहीं कि जो solar storm है वो अर्थ तक ही पहुंचता है, वो डिफरेंट प्लैनेट्स में भी पहुंचता है। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट चीज़ है ये देखना कि डिफरेंट जो सन के लेयर्स हैं वो कौन-कौन से हैं। तो सन का इस तरह अगर सन को काटेंगे तो अंदर से जो पार्ट, पार्टीशन दिखाई देगा वो इस प्रकार होगा। सबसे इनर वाले पार्ट को इनर कोर बोलते हैं, उसके जस्ट बाद वाले पार्ट को रेडी, रेडी एक्टिव जोन बोलते हैं, उसके बाद कन्वेक्टिव जोन बोलते हैं, उसके बाद वाले सर्फ लेयर को सब सरफेस फ्लोज बोलते हैं। और ये जो फोटोस्फीयर जो लेयर है ये, ये वो लेयर है जो इंसान जब हम वैसे तो हम सन की तरफ देख नहीं पाते अच्छे से, लेकिन जब आप देख रहे होते हैं तो जो पार्टिकल आपको दिखाई देता है, जो पार्ट आप एक तरह से देख पाते हैं सूरज के अराउंड या सूरज का सबसे आउटर जो लेयर है उसको बोलते हैं फोटोस्फीयर। ध्यान रखना है कि आप अगर क्वेश्चन ऐसा आता है कि which part of sun is visible to the naked eye, then the answer would be photosphere. उसके बाद का जो लेयर है उसको बोलते हैं क्रोमोस्फीयर, एंड ये जो सबसे आउटर पार्ट है उसको कोरोना बोलते हैं। तो ध्यान रखना कि जो कोरोना होता है वो ऐसा नहीं कि सॉलिड सरफेस है, कोरोना जो है वो सन का वो पार्ट होता है जहाँ पे ये जो फोटॉन के पार्टिकल हैं वो सन के अराउंड मूव कर रहे होते हैं और ये काफ़ी ब्राइट होता है। तो कोरोना वाला जो पार्ट है वो सबसे ब्राइटर होता है सन का। तो ये तो डिफरेंट लेयर हो गए।
नेक्स्ट ये जानना है कि जो solar flares हैं वो डिटेक्ट कैसे होते हैं, कैसे हम धरती, क्या हम अपने नेकेड आई से ही देख के डिटेक्ट कर पाते हैं कि solar flares सन से अर्थ की तरफ आ रहा है? तो ऐसा नहीं होता है। Solar flares can not typically be detected, यानी कि जो solar flares आ रहे हैं या जो solar storm आ रहा है उसको हम आँखों से नहीं डिटेक्ट कर सकते हैं, तो डेफिनेटली उसके लिए कोई ना कोई टेक्नोलॉजी चाहिए। अब उसका प्राइमरी जो तरीका है वो है the primary way to monitor flares are by X-rays और ऑप्टिकल लाइट, यानी कि एक्सरेज और ऑप्टिकल लाइट से ही हम solar storm, solar flares और या जो Coronal mass injection है, डिफरेंट जो कॉजेज़ हैं उसको हम डिटेक्ट करते हैं। नेक्स्ट जो है वो है कि इम्पैक्ट, इसी के बारे में पूरा news जो है, पूरे वर्ल्ड वाइड जो news है वो सिर्फ इसीलिए बना हुआ है कि इसका इम्पैक्ट ह्यूमन पे हो सकता है कि ये लार्ज स्केल पे पड़े या हो सकता है वो किसी स्मॉल स्केल या किसी रीजनल स्केल पे पड़े, तो इसीलिए ये काफ़ी news में है। तो मेन जो हमारा फोकस आज का है कि इम्पैक्ट क्या है। जो solar storm है it affects entire solar system. अब ये नहीं ध्यान, ये नहीं सोचना है कि सिर्फ अर्थ को इम्पैक्ट करता है, सारा प्लैनेट इंक्लूडिंग अर्थ को इम्पैक्ट करता है, हमारे अर्थ के मैग्नेटोस्फीयर को इम्पैक्ट करता है, उसी तरह डिफरेंट जो प्लैनेट हैं उनके मैग्नेटोस्फीयर को इम्पैक्ट करता है। It causes space weather. Space weather मतलब क्या कि जो स्पेस वाला एरिया है बियॉन्ड 300 किलोमीटर अर्थ के ऊपर जो एरिया है उसे स्पेस बोलते हैं, और पूरे यूनिवर्स का जो एरिया है कह सकते हैं। तो सोलर सिस्टम में जो स्पेस है उसके, उसमें जो डिफरेंट वेदर पैटर्न है, जैसे कि movement of different particles and all that, उसको भी ये solar storm इम्पैक्ट करता है। और ये इम्पैक्ट लॉन्ग टर्म भी हम देख सकते हैं और शॉर्ट टर्म भी दे सकते हैं, यानी कि स्पेस के स्पेस वेदर को अगर शॉर्ट टर्म में भी इम्पैक्ट कर सकता है और स्पेस क्लाइमेट को भी लॉन्ग टर्म में इम्पैक्ट करता है। अब हमारा मेजर कंसर्न क्या है कि इम्पैक्ट ऑन द अर्थ, तो अर्थ पे क्या इम्पैक्ट होगा। पहला, it interfere with radio communication, यानी कि रेडियो कम्युनिकेशन को इम्पैक्ट कर सकता है धरती पे। सैटेलाइट्स, यानी कि सैटेलाइट के फंक्शनिंग को इम्पैक्ट कर सकता है। जो सैटेलाइट हैं वो डिफरेंट।
डिफरेंट ये क्या कहते हैं कि वे एक्स रेज वाई डिफरेंट जो रेडियो वेव्स हैं उस पे काम कर रहे हैं। तो अगर डिफरेंट वेव्स पे काम कर रहे हैं और हमने पहले पढ़ा कि जो Coronal mass injection या जो solar flare या solar storm जो है वो इलेक्ट्रिकली चार्ज्ड पार्टिकल होते हैं। तो जब वो इलेक्ट्रिकली चार्ज्ड होते हैं, है ना, तो वो सैटेलाइट जब डिफरेंट वेव से इम्पैक्ट होता है तो उसी, इसीलिए जो सैटेलाइट की फंक्शनिंग है वो भी इम्पैक्ट होती है। और जो सैटेलाइट है उससे हमारा पूरा कम्युनिकेशन सिस्टम जो है वो अटैच्ड है। हम, हम जो फ़ोन, मोबाइल फ़ोन जो यूज़ कर रहे हैं वो भी हम डिफरेंट जो जीपीएस सिस्टम है उसके जो सिग्नल्स हैं ये सब सैटेलाइट से कनेक्टेड हैं। और इसीलिए आज ये बात हो रहा है कि it might be possible the solar storm which is coming from the sun towards earth may impact your mobile phone as well. तो यानी कि आपका मोबाइल फ़ोन भी डिस्टर्ब हो सकता है और नहीं भी हो सकता है। news में डिस्टर्ब होने का इसलिए है क्योंकि the amount and the speed of solar storm is very high. हमने देखा कि 16 लाख किलोमीटर पर आवर की स्पीड से चल रहा है, which is so huge. Next जो इम्पैक्ट अर्थ पे पड़ता है वो है पावर यूटिलिटी ग्रिड को इम्पैक्ट कर सकता है। और ये ऐसा पहले मतलब डिफरेंट इंस्टॉलेशन है जो वेरियस वेव्स पे काम कर रहे हैं या इलेक्ट्रिकली चार्ज्ड पार्टिकल पे काम कर रहे हैं, उनको ये जो solar storm है वो इम्पैक्ट करते हैं। और विच और ये जो इलेक्ट्रिसिटी शॉर्टेज जैसा सिचुएशन या पावर आउटेज जैसा सिचुएशन क्रिएट कर सकता है। ये तो थोड़ा नेगेटिव इम्पैक्ट हुआ। अब देखते हैं कि क्या solar flare या solar storm जो है वो ओनली नेगेटिव इम्पैक्ट करता है, ऐसा नहीं है। सोलर स्टॉर्म्स जो है या solar flares जो हैं वो पॉजिटिव इम्पैक्ट भी करते हैं। और जो पॉजिटिव इम्पैक्ट में जो सबसे अच्छा एग्जाम्पल वो है कि जब अर्थ है और अर्थ का एक मैग्नेटोस्फीयर होता है, ठीक है, जो अर्थ का मैग्नेटोस्फीयर है वो हमें जब solar storm आ रहा होता है सन से होते हुए अर्थ की तरफ जब आ रहा होता है तो दोनों मैग्नेट भी इलेक्ट्रिकली चार्ज होता है और solar flare भी होता है, तो दोनों इंटरेक्ट करते हैं। ये जो हमारा मैग्नेटोस्फीयर है अर्थ का वो डिफ्लेक्ट करता है solar flare को, मतलब अर्थ से दूर डिफ्लेक्ट करता है। और उस प्रोसेस में जो इंटरेक्शन होता है उसकी वजह से एक बहुत ही खूबसूरत आसमान में लाइट बनता है और स्पेशली ये जो लाइट है वो या तो हम सदर्न पोल की तरफ देख पाते हैं या नॉर्दर्न पोल की तरफ ही देख पाते हैं। इसीलिए और ये जो सुंदर सा जो लाइट दिखाई दे रहा है, इसी तरह का लाइट डिस्प्ले होता है जिसको कहा जाता है, अगर नॉर्थ हेमिस्फीयर में है तो उसे नॉर्दर्न लाइट्स बोलते हैं और उसका दूसरा जो नाम है वो है aurora borealis. And southern hemisphere में जो लाइट है उसके सदर्न लाइट बोलते हैं और उसका जो नाम है वो अरोरा ऑस्ट्रालिस है। तो ये तो हमारा पॉजिटिव इम्पैक्ट रहा। क्या ऐसा रियलिटी में हुआ है कि अर्थ पे solar flare आए हों और solar flare का इम्पैक्ट अर्थ पे दिखा हो या solar storm का इम्पैक्ट दिखा हो? तो आंसर इज़ येस, अर्थ पे पहले ऐसा हो चुका है। 1967 में क्या हुआ था कि अलास्का, ग्रीनलैंड, अभी हमने बोला कि नॉर्दर्न हेमिस्फीयर या सदर्न हेमिस्फीयर में जो ये इम्पैक्ट है यूजुअली देखने को मिलता है, तो अलास्का, ग्रीनलैंड और यूके में कुछ ऐसे अर्ली वार्निंग सिस्टम सेटअप बैठाए गए थे जो बैलिस्टिक मिसाइल के अटैक के लिए वार्निंग करते थे फ्यूचर में। तो ये जो सिस्टम थे यूजुअली अचानक से उन्नीस सौ सड़सठ में जो है बनना आ, काम करना बंद कर दिया, क्योंकि ये जो अर्ली वार्निंग सिस्टम होते हैं यूजुअली रडार पे काम करते हैं। तो वो रडार की फंक्शनिंग जो है जो ही solar storm से इंटरेक्ट किया, क्योंकि वो इलेक्ट्रिकली चार्ज है, इंटरेक्ट किया तो उसमें उसके फंक्शनिंग में गड़बड़ी आने लगी और तब देखा गया कि ये जो मेजर रीज़न था इसके फंक्शनिंग के पीछे, डिसफंक्शनिंग के पीछे, वो solar flare था। आज के लिए बस यही इम्पोर्टेंट टॉपिक है। वैसे इसका इम्पैक्ट क्या होगा वो फ्यूचर में हमें देखना पड़ेगा कि दो चार दिन, दस दिन या कल परसों कब आता है solar flare का इम्पैक्ट, तो आप एक बार news में ट्रैक करते रहिएगा। If you like the video please like, subscribe and share among your friends. Thank you.